एक बार एक जंगल में आग लगा था वहां से एक गर्बवती हिर्णी अपने प्रान बचाने के लिए दोड रही थी दोड़ते दोड़ते वह एक नदी की और पौँची और आगे कैसे जाएगी करके और जन्म कैसे देगी करके सोचने लगी तब वह दाइने फाग में जाने की इच्छा की और देखी कि एक शिकार तीर के साथ शिकार करने कड़ा था वह देखकर डर के मारे वह बाई दिशा की और जाने की निरनाई की तब वह देखी कि एक शेर उसे खाने के लिए खड़ा है चारो तरफ शत्रू ने उसे घेर लिया था वो अपने आप से कहने लगी कि मैं अब नहीं बच पाऊंगी तब तुरंद एक बड़ा संसना हट आया और बहुत जोरों की बारिश होने लगी तब वह शिकार का निशाना चूक गया और वह तीर शेर के मुँपर लग गया शेर डर कर वहां से तुरंद भाग गया और बारिश के वज़ा से जंगल का सारा आग बुझ गया हीरनी शांती से एक बच्चे को जनम दी तो प्रियों कभी-कभी हमारे जिंदगी में भी हीरनी के जैसे चारो तरफ रास्ता बंद दिखेगा लेकिन हमारा परमेश्वर नया रास्ता जरूर खोलेगा जैसा वचन कहता है ये हुआ सारी विपत्ति से तेरी रक्षा करेगा वो तेरे प्राण की भी रक्षा करेगा धन्यमाद